हेलो एवरीवन, Oswaal की जो नई बुक लॉन्च हुई है NEET यूजी प्लस सप्लीमेंट, आज हम इसका डिटेल में रिव्यू कर रहे होंगे। ए टू जेड इस बुक का सारा क्या क्या आपको इस बुक में आपको सारे टॉपिक्स दिए हुए हैं और क्या क्या चीजें इन्होंने कवर की हुई है, आज हम इसका डिटेल में रिव्यू कर रहे होंगे। ए टू जेड इस बुक के बारे में आपको सारी चीजें पता चल रही होंगी और मैं आपको ये भी बता रहा हूँ कि आपको क्या ये बुक लेनी चाहिए या अभी आपको इसकी जरूरत नहीं है। तो बिना किसी देरी के डिटेल में रिव्यू शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इसमें आपको सारा सिलेबस नहीं दिया हुआ है। इसमें जो आपको नए टॉपिक्स ऐड हुए हैं न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग, उसमें सिर्फ जो एडिशनल टॉपिक्स है वही आपको देखने को मिलते हैं। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, तीनों सब्जेक्ट्स के एडिशनल टॉपिक्स को इन्होंने एक ही बुक में कवर अप किया हुआ है। बाकी इस बुक का प्राइस भी बहुत कम है। इस बुक का प्राइस सिर्फ वन फिफ्टी रुपीज है और आप इसे और भी ज्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए लिंक से अभी अभी खरीद सकते हैं। मुझे ये one of the best book लगी है मार्केट में, जो कि अभी न्यूली लॉन्च हुई है फॉर एडिशनल सिलेबस। इसके, इसकी बेस्ट बात क्या है, आपको इसमें ऑलरेडी सबसे पहले सिलेबस भी मेंशन किया हुआ है कि आपका NEET यूजी 2024 में क्या आने वाला है, तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहती। आप इसी से ही सिलेबस को, अ, ऑलरेडी आपको दिया है, तो आप अलग से आपको प्रिंट आउट निकालने की भी जरूरत नहीं पड़ती न्यू सिलेबस की। और आपका इन्होंने कंपैरेटिव एनालिसिस भी किया हुआ है कि 2023 में जो NEET आया था और 2024 में जो NEET आएगा उसमें सिलेबस का क्या डिफरेंस है, प्रॉपर टैबुलर फॉर्म में इन्होंने आपको दिया हुआ है, तो आपकी एफर्ट ऑलरेडी इन्होंने हाफ कर दी। उसके बाद आपको इसमें देखने को मिलता है कि आपका चैप्टर वाइज क्या-क्या टॉपिक्स ऐड हुए हैं। हर टॉपिक जो चैप्टर वाइज आपका ऐड हुआ है उसके रिवीजन नोट्स आपको देखने को मिलते हैं और उसके बेसिस पे आपको 1 2 3 कुछ बेसिक से क्वेश्चंस भी देखने को मिलते हैं। साथ ही उसके आंसर की और सॉल्यूशंस भी दिए हुए हैं। सॉल्यूशंस अगेन बहुत ही ज्यादा डिटेल में दिए हुए हैं, तो आपको कोई भी डाउट एज सच नहीं रहता है क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपके हर टॉपिक में दिए हुए हैं, किसी भी टॉपिक में ऐसा नहीं है कि थ्योरी दे दी इन्होंने क्वेश्चन नहीं दिए, तो आपको एक बिल्कुल एग्जैक्ट आइडिया लग जाता है कि आपको फाइनल NEET एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं। बाकी सिमिलर तरीके से आपके फिजिक्स के भी दिए, न्यूमेरिकल्स, केमिस्ट्री के भी बिल्कुल अच्छे से इन्होंने डिटेल में थ्योरी समझाई है जो एडिशनल ऐड हुई है, और उसके बेसिस पे इन्होंने सफिशिएंट नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी आपको प्रोवाइड किए हुए हैं। सिमिलर तरीके से आपके बायोलॉजी के भी आपको क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। केमिस्ट्री और बायोलॉजी की ऑब्वियसली थ्योरी थोड़ी सी ज्यादा एक्सटेंसिव होती है रिलेटिव टू फिजिक्स। फिजिक्स में आपका एक पैराग्राफ में न्यू, न्यू थ्योरी खत्म हो जाती है। बाकी यही था इस बुक का रिव्यू। मेरी तरफ से इस, ये बुक एक परफेक्ट है आपके NEET यूजी का जो आपको सप्लीमेंट चाहिए फाइनल एग्जाम के लिए, एडिशनल सिलेबस कवर करने के लिए। बाकी आप Oswaal की मैं कहता हूँ मॉक टेस्ट भी फॉलो कर सकते हैं। मॉक टेस्ट की जो बुक है उसका भी लिंक मैं आपको दे दूंगा। मॉक टेस्ट आपकी प्रिपरेशन को 10 से 15% मार्क्स का इजीली जंप दे सकते हैं। बाकी NEET को क्रैक करने के लिए, टिप्स जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।